मलेशिया में घटा पाम तेल का स्टॉक। जी हाँ, मलेशिया में फरवरी 2024 के अंत में पाम तेल का बकाया अधिशेष स्टॉक घटकर पिछले सात महीने के निचले स्तर पर आ गया है। इसी तरह वहां पाम तेल का उत्पादन भी पिछले 10 महीने में सबसे कम हुआ है, जिससे निर्यात में आने वाली गिरावट की भरपाई हो गई है। वहीं सहकारी संस्था मलेशियन palmoil बोर्ड के नवीनतम आंकड़ों से पता चलता है कि जनवरी की तुलना में फरवरी की समाप्ति पर पाम तेल का स्टॉक पाँच फीसद घटकर उन्नीस लाख बीस हजार टन रह गया, जो जुलाई 2023 के बाद का सबसे न्यूनतम स्तर है। इसी तरह मलेशिया में crude पाम तेल यानी सीपीओ का उत्पादन जनवरी के मुकाबले फरवरी में दस दशमलव एक आठ फीसद घटकर बारह लाख साठ हजार पर सिमट गया, जो कि अप्रैल 2023 के बाद सबसे कम रहा है। गौरतलब है कि इंडोनेशिया के बाद मलेशिया दुनिया में पाम तेल का दूसरा सबसे प्रमुख उत्पादक और निर्यातक देश है। फरवरी में उत्पादन और स्टॉक घटने के कारण बीएमडी एक्सचेंज कुआलालंपुर में पाम तेल के बेंचमार्क मूल्य को कुछ सपोर्ट मिलने की उम्मीद है, जो वर्ष 2023 में 10 फीसद नीचे आ गया था। लेकिन चूंकि निर्यात प्रदर्शन भी कमजोर चल रहा है, इसलिए पाम तेल की कीमतों में भारी इजाफा होना मुश्किल है। इसके अलावा सोयाबीन तेल और सूरजमुखी तेल का वैश्विक बाजार भाव भी नरम है और यह पाम तेल का कॉम्पिटिटर भी है। इसीलिए यदि सीपीओ के दाम में ज्यादा बढ़ोतरी हुई तो आयातक सोया तेल और सूरजमुखी तेल की खरीद को प्राथमिकता दे सकते हैं। फरवरी में भारतीय आयातकों द्वारा पाम तेल के आयात में भारी कटौती कर दी गई थी। Bureau report, market times TV.